आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और चटाकेदार south Indian style का कच्चे आम का इंस्टेंट अचार। इस अचार को बनाने में लगेंगे सिर्फ 10 मिनट, कोई झंझट का काम नहीं है, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। इस अचार को आप Roti, Paratha, दाल चावल या दही चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए देखिए इसकी रेसिपी। ये सुपर टेस्टी अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए है दो बड़ी साइज़ के कच्चे आम। अगर वेट के हिसाब से देखें तो ये करीबन साढ़े चार सौ ग्राम है। आम को हमने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। अब जब भी अचार के लिए आम चूज़ करें ना तो ऐसे चूज़ कीजिए जो सख्त हो। सॉफ्ट आम जो अंदर से थोड़े पके हुए हो ना, उसका ये अचार ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। इस अचार को बनाने के लिए हमें आम का छिलका हटाने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से कट कर लेंगे। हमें इसे एकदम ही छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है आम को। ये देखिए अंदर का ये जो गुठली का हिस्सा है उसे हटा देंगे। और ये जो बीच में लेयर है ना वाइट कलर का, वो भी जहाँ पे सख्त साइड है उसे हम हटा देंगे ताकि वो खाने में ना आए। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, बस 10 मिनट में ये अचार बनकर तैयार हो जाएगा। और आप इस अचार को 10 से 15 दिनों तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर भी कर सकते हैं। तो इस सीज़न में आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने पूरे ही आम को इस तरह छोटे टुकड़ों में कट करके तैयार कर लिया है। अब जब तक बाकी की तैयारियाँ करते हैं इस आम को हम साइड पे रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैं ले रही हूँ दो छोटी चम्मच जितना मेथी दाना। बिल्कुल ही लो फ्लेम पर हमें इसे कुछ देर के लिए भूनना है। इसकी फ्लेवर ना अचार में बहुत बढ़िया आती है, ज़रूर से ऐड कीजिएगा। इसे बहुत ज़्यादा डार्क भूनने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा क्रिस्पी हो जाए उतना ही भूनेंगे। बाद में थोड़ा ठंडा कर लेंगे और फिर इसका हमें एकदम ही फाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है। और ये देखिए ये पाउडर बनकर तैयार है। इतनी कम क्वांटिटी को पीसने में अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप क्या कर सकते हैं, चार पाँच चम्मच जितना मेथी दाना सेक कर उसका पाउडर बनाकर स्टोर कर लीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, आप इसे दाल में या सब्ज़ी में भी थोड़ा-थोड़ा ऐड करके यूज़ कर सकते हैं। तो इस अचार को एकदम चटपटा बनाने के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। मैंने यहाँ पर लिया है करीबन डेढ़ चम्मच जितना नमक और साथ में ही लेंगे डेढ़ चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब इन दोनों ही चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देख लिया है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी और वीडियो कैसे लगे। पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे मेथी का पाउडर जिसे हमने अभी पीस कर तैयार किया है, और साथ में ही ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। इन दोनों ही चीज़ों को हमें मिक्स नहीं करना है। इसके ऊपर एक तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए एक पैन में हम गरम करेंगे चार बड़ी चम्मच जितना तेल।
और ये तेल जब गर्म हो जाए उसमें हम ऐड कर देंगे एक बड़ी चम्मच जितने राई के दाने। और जब ये अच्छे से चटक जाए हम उसमें ऐड कर देंगे कुछ सूखी लाल मिर्च और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से कड़ी पत्ता। और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे हींग और इस तड़के को तुरंत ही हमें ऐड कर देना है मसालों के ऊपर। इस तरह गर्मा-गर्म तेल ऐड करने से जो मेथी का पाउडर और हल्दी हमने ऊपर रखी हुई है ना, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये चटाकेदार super tasty South Indian style वाला इंस्टेंट अचार बनकर तैयार है। इस सीज़न में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये Roti, Paratha, चावल किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनकर तैयार होता है। आप इसे 10 से 15 दिनों तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर भी कर सकते हैं। इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक और सजेशंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज की रेसिपी और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, take care.